आए हैं जहां पे एक निराशा हाथ लगी है नतीजों में। आप अगर देखें कंपनी की आय यहाँ पे साल दर साल 21 परसेंट बढ़ती हुई जरूर नजर आई है, पर इसके अलावा अगर हम एबिटडा का नंबर देखें तो यहाँ पे कंपनी ने आ, करीब साढ़े पाँच परसेंट की साल दर साल गिरावट दिखाई है। 2722 करोड़ ये आंकड़ा आते हुए दिखा है और प्रॉफिट के फिगर में भी साल दर साल गिरावट रही है, लगभग 800 करोड़ के आसपास ये आंकड़ा रहा है, जहां पे हम उम्मीद कर रहे थे कि कंपनी का जो प्रॉफिट फिगर निकल कर आएगा वो 1713 करोड़ का हमारा अनुमान था आने का, पर उसके मुकाबले लगभग आधा कंपनी ने अपना प्रॉफिट घोषित किया है। मार्जिन के फ्रंट पे भी निराशा हाथ लगी है, जहां पे पिछले तिमाही अगर हम देखें तो वहां पे इनकी इक्कीस दशमलव एक परसेंट कंपनी के मार्जिन रहे थे, वो घटकर अब सोलह दशमलव चार परसेंट कंपनी के मार्जिन रह गए हैं। तो UPL काफी सुबह अगर हम देखें तो स्टॉक करीब दो परसेंट ऊपर था, अपने आप को हरे निशान में होल्ड करने की कोशिश कर रहा था, पर नतीजों के बाद एक शार्प रिएक्शन, क्योंकि उम्मीद से, जी हाँ, उम्मीद से काफी कमजोर नतीजे दिख रहे हैं अभिषेक। और आ, एक बार क्षितिज आपसे ही समझना चाहेंगे कैसे देख रहे हैं आप UPL का चार्ट, क्योंकि पिछले तीन दिनों से भी ये कमजोरी दिखा रहा था, आज जो हरे निशान की तेजी थी वो होल्ड ऑन नहीं कर पा रहा है, यहाँ से क्या और भी गिरावट गहरा सकती है इसके लिए?
बिल्कुल सृष्टि, यहाँ पे मैं सहमत करूंगा जिस तरीके के यहाँ पे results डिक्लेयर करे हैं, टेक्निकल सेटअप भी कहीं ना कहीं उससे बिल्कुल मेल खा रहा है। टेक्निकल सेटअप कुछ खास पॉजिटिव नहीं है स्टॉक का, पिछले तीन दिनों से लगातार स्टॉक के अंदर गिरावट देखने को मिल रही है। कुछ दिन पहले स्टॉक साढ़े सात सौ रुपए के लगभग ट्रेड किया करता था, अभी स्टॉक फिसल के सात सौ दस रुपए की तरफ मूव करता दिखाई दे रहा है। मुझे ऐसा लगता है आने वाले सेशन में एक सात सौ रुपए का एक अहम लेवल है जो सपोर्ट की तरह काम करेगा, बट ओवरऑल जिस तरीके का यहाँ पे सेटअप बन रहा है टेक्निकली मुझे लगता है वीकनेस आने वाले सेशन में भी बनती दिखाई देगी। तो अगर किसी के पास यहाँ लॉन्ग पोजीशन ऑलरेडी होल्डेड है, सात सौ रुपए का एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस फॉलो करें। फ्रेश बाय पोजीशन लेने के लिए बिल्कुल सलाह नहीं मिलेगी। टेक्निकल सेटअप वीकर साइड पे यहाँ पे पॉइंट आउट कर रहे हैं आने वाले सेशंस के लिए।
ठीक है, क्योंकि नतीजे हर पैमाने पर खराब हैं, चाहे आप आय की बात कर लें, एबिडा यानी कि कामकाजी मुनाफे की बात कर लें, मार्जिन वहां पर तो हमने एक शार्प गिरावट देखी है UPL के, उसके चलते हम देख रहे हैं कि शेयर में आज कमजोरी है। लेकिन तीन दिन चढ़ने के बाद उन तीन दिनों की तेजी UPL ने तीन दिन में लगातार गंवाई थी। आज थोड़ा सा शेयर वॉलेटाइल था नतीजों से पहले, लेकिन जो ही नतीजे आए उसके बाद हम देखिए, आप देख सकते हैं कि कैसे ये शेयर नीचे गिरा है और इस वक्त 700 पर सपोर्ट लेकर संभलने की कोशिश कर रहा है। वही आज का लो भी है, सात सौ रुपए पैंतालीस पैसे आज का UPL का लो है।